मैं दिल्ली उनिवस्टी में पढ़ी हूँ, मैंने B.A.C., M.A.C., L.L.B. वहीं से के, और जो मेरा पीरियड का, पीरियड है पढ़ाई का, जब नरेंदर मोधी की M.A. की डिगरी बताते हैं, उसी पीरियड की बताते हैं, B.A. और M.A. के, तो मेरे से ज़्यदा कौन जानेगा की युनिवस्टी के अंदर मोधी था की नहीं, अरून जेटली तो मेरे कुलीग थे, विजे गोहल मेरे कुलीग थे, ये सब तो मेरे साथ ही पढ़ते थे, ये बीवीपी में थे, मैं All India Student Federation करती थी, मैं सभी NSY के, ABVP के, SYS, समाजवादी, यूजजबा के, SFI के, ISF के, सब नेताओं को जानती थी, और जानती हूँ, जो अलग-लग जगों पे नित्रित्र कर रहे हैं, मैंने जितनी दिगरिया पास की, वो सारी हस्त लिखी थे, क्योंकि उस जमाने में हाथ से दिगरी लिखी जाती थी, तो फिर मेरे दिर मोधी की डिगरी, टाइप डिगरी कहां से पूचिये इन से, इन से ये पूचिये, कि जब टाइप भी कराना था, तो निकमों कम से कम सोच तो लेते, जो फॉंट, टाइपिंग का कम्पूटर पे फॉंट, अभी हिंदुस्तान में दुनिया में आया भी नहीं जा, वो डिगरी उस फॉंट में टाइप करके उनको दी गई है, तो जूटकी तो कोई सीमा नहीं है ना, जिस रेलवे स्टेशन पे चाय देचने का नाम लेके लोगों से हमदर्दी ले, वोट पाई, तो हमारे जैसे किसी नागरिक ने, रेलवे में एक चिट्टी डाली, सूचना अधिकार, कि ये रेलवे स्टेशन कब बना, 1973 में बना, अब नरेंदर मोदी कब पैदा हुए, उनी सो उनी चास में, तो उनी सो तीहतर में वो कितने साल के होगे, 24 साल के थे, तो वो रेलवे स्टेशन, जब ये 24 साल के हुए, तब वो रेलवे स्टेशन बना, और वहां रेलवे गाड़ी रुकनी शुरू हुई, तो नरेंदर मोदी ने उस रेलवे स्टेशन पे साथ-ाथ साल की उमर में चाहे कैसे बेच लिए।